नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aman Prayas GK GS पे। तो जैसा कि फ्रेंड्स आपका SSC CPO 2024 का जो एग्ज़ाम था, जो कि तीन दिनों के होने के बाद आपका एग्ज़ाम समाप्त हो गया है। जैसा कि आपका एग्ज़ाम कल यानी कि 29 जून तक ही था और नौ शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है और आज आपका है 30 जून। तो आप लोग में से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि SSC CPO SI का जो आपका आंसर की है वो कब आएगा, क्योंकि आंसर की आ जाने से आपको यह अनुमान लग जाता है कि आपका कितना क्वेश्चन सही है और आपका कितना गलत है, ठीक है। और कितना सही और कितना गलत होने के बाद आपको एक आइडिया लग जाता है कि हमारा जो सिलेक्शन है कि इस बार SSC CPO 2024 में होना है या नहीं होना है, क्योंकि एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ होती है वो तो आप लोग को पहले से ही ज्ञात होता है और प्रीवियस ईयर कट ऑफ के बेसिस पर भी आप लोग अनुमान लगा लेते हैं कि हाँ हमारा एग्जाम होगा कि सॉरी हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए भी आप लोग आंसर की का इंतजार कर रहे होते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग यही बात करेंगे कि आपका जो आंसर की है SSC CPO SI का वो फ्रेंड्स आपका कब आएगा, ठीक है। और हम लोग बात करेंगे, आपका फालतू इधर उधर का बात नहीं करेंगे, जो भी बात करेंगे वो हम लोग फैक्ट पर बात करेंगे, ठीक है। कि आपका जो अभी एसएससी का जो रिसेंट एग्जाम हुआ है उसका आपका एग्जाम कब खत्म हुआ, उसका आंसर की कब आया, उसका आंसर की कब नहीं आया, उसके बेसिस पर हम लोग बात करेंगे। कोई भी फालतू इधर का बात नहीं करेंगे कि हम बोल देंगे हाँ भाई कल आएगा आंसर की, ना भाई चार दिन के बाद आएगा, ना भाई पाँच दिन के बाद आएगा, ऐसा कोई बात नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स बिना किसी तरीके। इससे पहले आप लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और SSC CPO SI से जुड़े हर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप इस बार इस साल अगर एसएससी या रेलवे या बैंकिंग या डिफेंस या आप कहीं भी सिलेक्शन लेना चाहते हैं, ठीक है, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, तो आपके लिए ये ऑफर है जो कि फ़ायदेमंद है। अभी ऑफर आपका टेक्स्ट बुक के ऊपर चल रहा है POWER PLAY SALE के नाम से, जो कि 27 से 30 जून तक चला था और आज आपका है 30 जून, ठीक है। तो इस ऑफर के दौरान अगर आप इनका ईयरली का टेक्स्ट बुक जो पास प्रो है आप परचेज करते हैं तो आपको तीन सौ इक्यावन रुपये में मात्र मिलेगा और कूपन कोड आप APG यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर 12% का एक्स्ट्रा ऑफ भी मिलेगा, ठीक है। देखिए आंसर की आएगा नहीं आएगा और एग्जाम होगा, ठीक है, और नहीं होगा उससे कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो ठीक है, अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता है तो आपको आगे की तैयारी करनी होगी, ठीक है। तो SSC CPO का ही अगर मानते हैं कि आपको तैयारी करना है तो 2025 में भी आपका एग्जाम होगा, तो अभी से ही आपको इसका प्रिपरेशन करना होगा, ठीक है। या एसएससी के किसी भी एग्जाम का, जैसा कि हाल ही में एमटीएस का और सीजीएल का बम्पर वैकेंसी आया है, रेलवे का वैकेंसी अभी का एग्जाम अभी हाल ही में होने वाला है, ठीक है। तो उन सभी एग्जामों का जो मॉक टेस्ट होता है, जैसा कि प्रश्न आपके एग्जाम में हूबहू पूछे जाते हैं उसी लेवल के प्रश्न और सेम टू सेम कभी कभी तो डिट्टो भी छप जाते हैं, ठीक है। और PYQ को आप अगर पूरा करना चाहते हैं तो आपको यही टेक्स्ट बुक का ईयरली पासपोर्ट लेना होगा, जो कि मात्र तीन सौ इक्यावन रुपये में है। कूपन कोड APG के साथ आपको पास को परचेज करना होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट सेक्शन में भी पिन किया हुआ है, तो आप लोग जाकर एक बार परचेज जरूर कर लीजिएगा। एक साल के अंदर जितने भी एग्जाम होंगे आप उन सब एग्जामों का मॉक टेस्ट और PYQ आप लगा रहे होंगे, ठीक है, एक्सेस कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं, आपका कुछ फैक्ट्स है, कुछ डेटा है उसके अकॉर्डिंग। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अभी हाल ही में जो रिसेंट एग्जाम हुए हैं, ठीक है। तो जैसा कि अभी आपको मालूम होगा कि अभी आपका एग्जाम एसएससी जेई का कंडक्ट हुआ था, ठीक है। किसका एग्जाम कंडक्ट हुआ था? एसएससी जेई का, ठीक है, 2024 में। तो एसएससी जेई का 2024 में एग्जाम की बात करेंगे तो इसका जो एग्जाम आपका कंडक्ट हुआ है वो आपका पाँच, वो आपका एग्जाम हुआ था पाँच से सात जून, ठीक है, यानी कि पाँच छः सात जून को आपका एग्जाम है जो कि आपका कंडक्ट हुआ है, ये आपका एग्जाम डेट था, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे कि इसमें कोई री एग्जाम हुआ था कि नहीं हुआ था भाई, क्योंकि बहुत सारे सेंटर पे ऐसा भी होता है कि आपका जो ये एग्जाम है वो आपका कैंसिल हो जाता है किसी कारण, बस टेक्निकल इशू के कारण, ठीक है। तो आपका इसमें एसएससी जेई में कोई भी री एग्जाम आपका नहीं हुआ है, तो इसको भी देखते हुए चलना है। और इसका जो आंसर की है वो दोस्तों आपका कब आया था, देखिए यहाँ पर आपका सात जून को आपका एग्ज़ाम ख़त्म हुआ था और इसका जो आंसर की है वो दोस्तों आपको बारह जून को आ गया था। कब आया था? बारह जून को आया था भाई। तो गैप कितने दिनों का हुआ? तो गैप की बात करते हैं तो इसमें दोस्तों गैप आपका चार डे का गैप है जो कि दिखा गया है, ठीक है। ध्यान देखते ए, ध्यान देते रहिएगा, वीडियो को ध्यान से सुनते रहिएगा और सारे फैक्ट को देखते रहिएगा, फिर आप भी अनुमान लगा सकते हैं कि आपका आंसर की SSC CPO का कब आएगा या किसी भी एग्जाम का आपका कब आएगा, ठीक है। तो ये तो दोस्तों आपका बात रहा एसएससी जेई का। अब हम लोग बात कर लेते हैं इससे पहले हुए एग्जामों का। सो इससे पहले आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ है एसएससी जीडी का, ठीक है। तो एसएससी जीडी के एग्जाम की बात करते हैं तो एसएससी जीडी एग्जाम दो चौबीस की, तो ये एग्जाम आपका कंडक्ट हुआ है बीस फरवरी से लेकर सात मार्च तक, ठीक है। तो बीस फरवरी से लेकर आपका सात मार्च तक यानी कि दो हज़ार चौबीस में ये आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ है, ठीक है। और इसका जो री एग्जाम था इसमें भी आपका क्या हुआ था कि आप लोग को मालूम होगा कि कुछ सेंटरों का जो ज़्यादातर आपका सेंट्रल रीजन का था उसका एग्ज़ाम आपका फिर से हुआ था कुछ टेक्निकल इशू के कारण, और तो ये एग्ज़ाम आपका तीस मार्च को कंडक्ट हुआ था री एग्ज़ाम, ठीक है। तो इसका जो आंसर की है वो अब आपका कब आया था, तो इसका जो आंसर की की बात करेंगे तो इसका आंसर की दोस्तों आपका आया था तीन अप्रैल को, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपको सात मार्च नहीं लेकर चलना है, जब आपका लास्ट डे एग्जाम खत्म खत्म होता है उस डेट को लेकर चलना है, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जाम आपका खत्म हुआ था तीस मार्च को खत्म हुआ था, ना कि आप बोल दीजिएगा कि ले या तो सात मार्च को एग्जाम खत्म हुआ तीन अप्रैल को आंसर किया आता है तो इतना लेट नहीं, नहीं, आपका तीस मार्च को एग्जाम खत्म हुआ था, ये आपको मानना होगा एग्जाम। और उसके तीन दिन के बाद यानी कि तीन अप्रैल को यहाँ पर आपका आंसर की है जो कि देखने को मिला था। तो यहाँ पर गैप की बात करते हैं तो कितने डे का, थ्री डेज का गैप यहाँ पर आपको देखने को मिला था, ठीक है। चलिए ये तो देख लिए, अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं। तो अब आगे चलते हैं, ये तो दो हज़ार चौबीस का एग्जाम था, अब दो हज़ार पच्चीस का भी देख लेते हैं, सॉरी दो हज़ार तेईस का भी देख लेते हैं। क्या दो हज़ार तेईस में भी कुछ ऐसा ही था क्या कि आंसर की आपका चार दिन में तीन दिन में आ रहा था। तो देखिए आप लोग पाएंगे एसएससी जेई 2023 के एग्जाम के बारे में, ठीक है। तो एसएससी जेई 2023 के एग्जाम की बात करते हैं तो ये एग्ज़ाम दोस्तों आपका कंडक्ट हुआ था 9 से लेकर 11 अक्टूबर को, यानी कि 9, 10, 11 अक्टूबर 2023 को आपका ये एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ। और इसका जो इसमें भी कोई री एग्ज़ाम था तो हम देखेंगे कि इसमें भी आपका कोई री एग्ज़ाम है जो कि नहीं था, ठीक है। और इसका जो आंसर की है वो दोस्तों आपका कब आया था, तो आंसर की की बात करते हैं तो इसका आंसर की दोस्तों आपका आया था तेरह अक्टूबर को, यानी कि गैप कितना दिन का हुआ भाई, तो गैप हुआ दोस्तों आपका एक दिन का, यानी ग्यारह अक्टूबर को एग्ज़ाम खत्म होता है, बारह अक्टूबर को कुछ नहीं होता है और तेरह अक्टूबर को आपका आंसर किया जाता है। तो भाई एक दिन का गैप था, ठीक है। और यहीं पे बात कर लेते हैं हम लोग SSC CPO 2023 के बारे में भी कि ये 2023 में क्या था भाई। तो 2023 की बात बात हम लोग करते हैं SSC CPO का। तो SSC CPO 2023 में हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स कि आपका एग्ज़ाम जो कंडक्ट होता है तीन से लेकर पाँच अक्टूबर के बीच कंडक्ट होता है 2023 में। और इसमें भी कोई री एग्ज़ाम आपका नहीं होता है, यानी कि कोई भी एग्ज़ाम आपका री नहीं हुआ था, मतलब कोई भी सेंटर का एग्ज़ाम आपका कैंसिल नहीं हुआ था। और इसका जो आंसर की है वो दोस्तों आपका आता है सात अक्टूबर को, ठीक है। कब आता है? सात अक्टूबर को आता है, यानी कि इसमें कितना दिन का गैप, तो इसमें भी देखते हैं तो दोस्तों मात्र और मात्र एक दिन का गैप यहाँ पर देखने को मिला है, ठीक है। कितने दिनों का? एक दिन का गैप देखने को मिला है, ठीक है। तो 2023 में जो आपका एसएससी था वो फुल मूड में था, ठीक है, कि एग्जाम खत्म हुआ, बस एक दिन का एग्जाम खत्म हुआ, इसके बाद आंसर किए जो कि दे दे, ठीक है। कुछ और एग्जामों का अगर आप बोलिएगा तो देख लेते हैं हम लोग, जैसा कि हम लोग देखते हैं एसएससी दिल्ली पुलिस का, ठीक है। तो एसएससी दिल्ली पुलिस की बात करते हैं जो कि आपका एग्जाम 2023 में कंडक्ट हुआ है। तो दिल्ली पुलिस के एग्ज़ाम की बात करते हैं तो ये एग्ज़ाम आपका चौदह नवंबर से आपका तीन दिसंबर 2023 तक चला था, ठीक है। और इसमें भी कोई आपका री एग्ज़ाम जो कि नहीं हुआ था, री एग्ज़ाम होता है तो आंसर की थोड़ा सा लेट हो जाता है, ठीक है। इसका जो आंसर की है वो दोस्तों कब आया था? आंसर की दोस्तों आपका आया था छः दिसंबर को, ठीक है। तो इसमें भी देखेंगे कितने दिनों का गैप हुआ भाई, तो इसमें हुआ आपका दो दिन का गैप हुआ था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग एक और लास्ट एग्जाम का देख लेते हैं, ठीक है। तो लास्ट एग्जाम का देखते हैं जो कि आपका था एसएससी स्टेनो का, ठीक है। तो एसएससी स्टेनो की बात करते हैं तो एसएससी स्टेनो 2023 का तो हम लोग देखते हैं तो इसका एग्ज़ाम आपका 12 और 13 अक्टूबर को कंडक्ट हुआ था, दो दिन यानी कि छः शिफ्टों में। इसमें भी दोस्तों आपका कोई भी री एग्ज़ाम जो कि आपका नहीं हुआ था। और इसका जो आंसर की है वो दोस्तों आपका आया था सोलह अक्टूबर को, ठीक है। तो इसमें कितने दिनों का गैप हुआ था भाई, तो इसमें दोस्तों आपको गैप देखने को मिला था दो दिन का, ठीक है। तो दो दिन का यहाँ पर गैप आपको देखने को मिला, ठीक है। ये तो दोस्तों आपका कुछ डेटा डेटा थे, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि एसएससी पहले यहाँ पर एक दिन का गैप दिया, ठीक है, फिर यहाँ पर दो दिन का गैप दिया, फिर थोड़ा सा और आगे बढ़े तो हम लोग पाएँ कि यहाँ आपका तीन दिन का गैप दिया, और आगे चलें तो सबसे लास्ट जो एग्जाम आपका एसएससी जेई का आंसर किया आया है वहाँ पर आपका चार दिन का गैप दिया, ठीक है। तो इससे आप अनुमान ये लगा सकते हैं कि आपका जो आंसर की है, जो कि डेट आने का है, वो मिनिमम एक दिन है और मैक्सिमम आपका अभी तक देखें तो चार दिन है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं हाल में जो एग्जाम कंडक्ट हुए हैं और इसका आंसर की नहीं आया, तो वो एग्ज़ाम है आपका एसएससी सिलेक्शन फेज 12 का, ठीक है। एसएससी सिलेक्शन फेज 12 की जब हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इसका जो एग्ज़ाम है जो आपका कंडक्ट हुआ है वो दोस्तों 20 से लेकर 26 जून तक कंडक्ट हुआ है अभी हाल ही में, ठीक है। यानी कि 20 को था एग्ज़ाम, इक्कीस को था, 24, 25, 26 को था। और इसमें थोड़ा सा आपका एक री एग्ज़ाम हुआ था, कुछ सेंटर का एग्ज़ाम आपका यहाँ पर कैंसिल हुआ था किसी कारणवश, जो कि 26 जून को ही पूरा कर लिया गया था। और इसका जो आंसर की है वो दोस्तों आपका पेंडिंग है, यानी कि अभी तक आपका नहीं आया है, ठीक है। तो यहाँ पर 26 जून को एग्ज़ाम ख़त्म होता है, तो 27, 28, 29, 30, यानी कि चार दिन, ठीक है। तो चार दिन की बात करते हैं तो आज आपका चौथा दिन है जो कि आपका 30 जून है, ठीक है। हालांकि आपको अभी तक का अपडेट बता दें कि एसएससी सिलेक्शन फेज 12 का जो आंसर की का जो लिंक है वो दोस्तों आपका जनरेट कर दिया गया है, ठीक है। आज में भी किसी दिन किसी भी समय शाम पाँच बजे तक या पाँच बजे के बाद जो आपका आंसर की है वो दोस्तों आपको इस लिंक पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो लिंक क्योंकि जनरेट कर दिया गया है सुबह सुबह ही। अब हम लोग बात कर लेते हैं भाई कि सीपीयू का कब आएगा, ठीक है। सब कुछ तो बात कर लिए, तो सीपीयू का 2024 का भी बता दीजिए कि कब आएगा, ठीक है। तो देखिए इसका एग्जाम आपका कंडक्ट हुआ है 27, 28, 29 जून को, ठीक है। और इसमें आपका कोई भी अभी तक ऐसा भी सूचना नहीं है कि इसमें इसमें आपका री एग्जाम हो होगा, ठीक है। तो दोस्तों 29 को एग्जाम कंडक्ट हुआ, तो मिनिमम हम लोग एक दिन देखें तो 30 को तो कोई भी आशा नहीं रख सकते हैं, क्योंकि ऐसा कहीं कभी हुआ ही नहीं कि आज एग्जाम हो और कल आंसर किया जाए, ठीक है। तो इसका आंसर की हम लोग आशा करते हैं 1 जुलाई को, ठीक है। ये आपका मिनिमम बता रहे हैं, ठीक है, 1 जुलाई को। अब मैक्सिमम जो आपका जो अभी तक का जो परिस्थिति है एसएससी के द्वारा 4 दिनों का है, यानी कि 30 31 का तो महीना ही नहीं है, तो 1 2 3, ठीक है, यानी कि 30 1 2 3 अगर देखें तो चौथा दिन आपका होता है 4 जुलाई, ठीक है। तो मान लीजिए कि 1 जुलाई को आपका आंसर की नहीं आता है, जो कि आपका नहीं आएगा, क्योंकि 2023 का वो था, वो डेटा था जब आपका आंसर की एक दिन के बाद आता था। अभी का डेटा यही है कि आपका आंसर की 4 दिन के बाद आता है, ठीक है। कभी-कभी पाँचवा दिन भी हो जाता है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो 4 दिन के बाद आता है, तो आपका आंसर की दोस्तों कब आएगा, 4 जुलाई को आएगा, ठीक है। कितना परसेंट चांस है, तो यहाँ पर आपका 90% चांस है। तो 10% चांस कहाँ गया, तो 10% चांस आपका 5 जुलाई को है। लेकिन बात करेंगे 4 से लेकर 5 जुलाई में, तो आपका 100% चांस है कि 4 जुलाई से लेकर 5 जुलाई के बीच आपका आंसर की आपका आ जाएगा और आपको ये अनुमान लग जाएगा कि हाँ इस बार क्या मेरा सिलेक्शन SSC CPO में होना है कि नहीं होना है, या आगे की SSC CPO का तैयारी करना है कि नहीं करना है, ठीक है। बाकी फिजिकल भी है, तो जो भी लोग फिजिकल के तैयारी करने के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं तो उनको भी एक आइडिया लग पाएगा, ठीक है। तो आप लोग का यही एक डेटा, ए, डेटा था जो कि आप लोग वीडियो पसंद आया होगा, ऐसा मेरा मानना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ, टेक्स्ट बुक के यानी टेक्स्ट बुक पास प्रो से जुड़ने के लिए लिंक कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है, आप लोग जाकर उसको ज्वाइन कीजिएगा और कूपन कोड APG use कीजिएगा। और ऑफ़र आपका आज 30 जून तक ही है, कल से ऑफ़र 1 जुलाई से बढ़ जाएगा, फिर पता नहीं ये ऑफ़र कब आपका आएगा, तो आप लोग इसका प्रतीक्षा ना करें और जल्द से जल्द मॉक टेस्ट और PYQ को क्लियर करें और अपना एग्ज़ाम में जब रिजल्ट आए तो उसमें मेरिट में अपना नाम अवश्य वहाँ पर पाएँ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।